Hello and welcome students, welcome to GRS Technical. तो कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्क्वायर रूट यानी कि वर्गमूल पढ़ाने वाली हूँ, जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा दीजिएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो बिना समय ख़राब किए आज के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो स्क्वायर रूट पहले होता क्या है वो समझते हैं। कोई सा भी नंबर होता है, जैसे कि हम वन ही ले लेते हैं, ठीक है। वन के ऊपर ही अगर ये टू लिखा हुआ है तो ये स्क्वायर रूट हो जाता है। अब आपको यहाँ पे वन इंटू वन करना पड़ेगा, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे आ, कोई भी नंबर है, जैसे कि हम फोर ही ले लेते हैं, फोर स्क्वायर, तो फोर इंटू फोर हो जाएगा, यानी कि सिक्सटीन हो जाएगा। तो कोई सा भी नंबर अगर हम ले लेते हैं यहाँ पे, उसके ऊपर टू लगा हुआ होता है तो वो स्क्वायर रूट हो जाता है, वर्गमूल हो जाता है। तो उसको हमको दो बार मल्टीप्लाई करना होता है। क्लियर है? इतना समझ में आया? अब हम डिस्कस करेंगे one to ten square root के बारे में, जो कि यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए लिख करके रखा है। वन का स्क्वायर रूट कितना होता है? तो one into one one. Two का स्क्वायर रूट कितना होता है? यानी कि two into two, two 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 ज़ा फोर, ठीक है। थ्री का स्क्वायर कितना होता है? तो three into three nine. Four का स्क्वायर कितना होता है? Four into four sixteen. Five का स्क्वायर कितना होता है? Five into five twenty five. Six का स्क्वायर कितना होता है? Six into six thirty six. अगला डिस्कस करते हैं। सेवन इंटू सेवन कितना होता है? सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, है ना। सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। नाइन का स्क्वायर कितना होता है? नाइन नाइन ज़ा एटी वन। टेन का स्क्वायर कितना होता है? तो टेन इंटू टेन हंड्रेड। अब यहाँ पे आप अगर आप देखोगे, ठीक है, अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जितना भी यहाँ पे स्क्वायर है, जितना भी यहाँ पे है, तो उसके लास्ट डिजिट में या तो ज़ीरो आएगा, या फिर वन आएगा, या फिर फोर आएगा, या फाइव, या सिक्स, या नाइन। यहाँ पे आप टू, थ्री, सेवन, एट ये सारा नंबर आप नहीं देखे हो, देखोगे कोई से भी लास्ट डिजिट में, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे सिक्सटीन देख सकते हो, ट्वेंटी फाइव देख सकते हो, थर्टी सिक्स देख सकते हो, तो ऐसा यहाँ पे है, ठीक है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि कितने के टेबल में लास्ट डिजिट में कितना आ सकता है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अब आप यहाँ पे देखोगे तो ज़ीरो के टेबल में ही केवल ज़ीरो आ सकता है। वन कौन से सिचुएशन में आ सकता है? वन से अगर मल्टीप्लाई करें, यानी, यानी कि वन इंटू वन करें तब आएगा, या नाइन इंटू हम नाइन करें तब एटी वन आएगा। क्लियर है? समझ में आया? फोर कितने केस में आएगा? या तो हम two into two, two two ज़ा फोर करेंगे तब, या फिर एट करेंगे तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर।
तब आएगा। फाइव कौन से केस में आएगा? या तो हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तभी आएगा, एक ही केस है, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तभी फाइव आएगा। सिक्स कौन से केस में आएगा? या तो अगर हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तब आएगा, यानी कि फोर फोर ज़ा कितना होता है? सिक्सटीन होता है, तो लास्ट डिजिट कितना हुआ? सिक्स हुआ। अब हम सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से ही तो कितना आएगा? थर्टी सिक्स आएगा, तो ये लास्ट डिजिट सिक्स हुआ। नाइन कितने केस में आएगा? थ्री से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो थ्री इंटू थ्री कितना होता है student? Three into three nine होता है। सेवन सेवन सा कितना होता है? फोर्टी नाइन होता है। तो ये सारा केस है, यहाँ पे आप टू थ्री सेवन एट ये सारा नंबर आपको विजिबल नहीं होगा, आप नहीं देख सकते हो। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हम। अभी जैसे कि हमने यहाँ पे कोई सा भी नंबर ले लिया, जैसे कि हमने नंबर ले लिया सच है सेवन एटी फोर, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे, तो लास्ट डिजिट हम देखेंगे यहाँ पे, जो ये जो लास्ट डिजिट है उस पर हम फोकस करेंगे। तो ये फोर जो है वो कितने केस में आ सकता है? हम पहले Square Root निकाल लेते हैं। तो टू का स्क्वायर कितना होगा? फोर होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो। थ्री का स्क्वायर हम करेंगे तो कितना होगा? नाइन होगा। यहाँ पे हमको सबसे स्मॉलेस्ट नंबर को प्रेफरेबल करना है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे सेवन का तो two into three is equals to क्या होगा? ठीक है, समझ में आ रही है मेरी बात? यहाँ पे हम सबसे ज़्यादा नंबर देंगे सबसे छोटे वाले को। अब यहाँ पे सेवन कौन, सेवन जो है वो ग्रेटर है सिक्स से, टू इंटू थ्री हम करेंगे तो कितना आएगा? सिक्स आएगा। तो जो छोटा वाला जो नंबर होता है वो यहाँ पे प्रिफर किया जाता है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे इसका जो स्क्वायर जो होगा वो ट्वेंटी एट हो जाएगा। तो अगर आप ट्वेंटी एट को ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करके देखोगे तो इसका रिजल्ट जो है वो सेवन एटी फोर आ जाएगा। क्लियर है? तो इसी तरीके से हम Square Root निकालते हैं। आपको लास्ट डिजिट पे फोकस करने की ज़रूरत है और ये जो ट्रिक मैंने आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताया है तो उसको याद रखने की ज़रूरत है। और Square Root तो आपको याद हो जाना चाहिए क्योंकि मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है स्टूडेंट, समझ में आया है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इलेवन से लेकर के ट्वेंटी तक का Square Root यानी कि वर्गमूल डिस्कस करेंगे। So thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।